हेलो फ्रेंड्स, ये आज हम लोग समास पढ़ने वाले हैं और आपको समास किस तरीके से बनता है, कितने प्रकार का होता है, ये सारी चीज़ें हम बताएँगे, ठीक है? तो ये समास जो है, ये दो या दो से अधिक शब्दों के जो योग होते हैं, जब कोई दो शब्द जुड़ करके एक नया शब्द बनाते हैं तो उन्हें समास कहते हैं और ये छः प्रकार के होते हैं, ठीक है? तो इसमें आपका सबसे पहला आता है अव्ययी भाव समास। अव्ययी भाव समास जो होता है, इस समास में पहला पद अवयव और दूसरा पद संज्ञा होता है, जैसे कि यथाविधि मतलब विधि के अनुसार। यथाविधि मतलब विधि के अनुसार जब कोई चीज़ प्रक्रिया में की जाती है तो वो उसके अनुसार अब कोई नियम बना तो वो किसी व्यक्ति के अनुसार, किसी के द्वारा किया गया वर्क होता है। प्रतिदिन जैसे प्रत्येक दिन आप एक रूटीन में कर रहे हैं, प्रत्येक एक एक के प्रति मतलब वो भी एक सीक्वेंस में, जो किसी सीक्वेंस में चल रहा होता है, उस चीज़ को आप अव्ययी भाव समास में लाते हैं, ठीक है। यथार्थ अर्थ के अनुसार प्रत्यक्ष हो गया जो आपकी आँखों के समक्ष है और उसको आप रोज़ देख रहे हैं, वो प्रत्यक्ष होता है। जो आपकी आँखों के समीप होता है, सामने होता है, वो आपका होता है अव्ययी भाव समास। फिर आता है आपका तत्पुरुष समास। जिस समास का अंतिम पद प्रधान हो वो तत्पुरुष समास कहलाता है। जिस समास का अंतिम पद प्रधान होता है वो तत्पुरुष समास कहलाता है। जैसे कि गगनचुंबी, गगन को चूमने वाला, चिड़ीमार, चिड़िया को मारने वाला, करुणापूर्ण, करुणा से पूर्ण, दंड पीड़ित, दंड से पीड़ित, शोकग्रस्त, शोक से ग्रस्त व्यक्ति, गौशाला, गाय के लिए शाला, लोकहितकारी, लोक के लिए हितकारी, बलहीन, ये बल से हीन, वृक्ष पतित, वृक्ष से पतित, राजभवन, राजा का भवन, पतितोद्धार, पतित का उद्धार, पुरुषोत्तम, पुरुषों में उत्तम, आत्मनिर्भर, आत्म पर निर्भर या स्वयं पर निर्भर, वनवास, जो वन में वास करता है उसके लिए आता है वनवास, ये आपका तत् तत्पुरुष समास कहलाता है। इसके बाद आपका आता है कर्मधारय समास। तो जो कर्मधारय समास होता है इसका प्रथम पद विशेषण होता है और दूसरा पद विशेष्य या संज्ञा होता है। जैसे कि जब कोई पद विशेषता बताता है या कोई वाक्य जो है वो विशेषता बताता है तो आपका कर्मधारय समास आता है। जैसे कि नीलोत्पल, नीला है जो उत्पल, पीताम्बर, पीला है जो अंबर, इसमें जो पीला है वो विशेषता है आकाश की। पीत सागर, पीला है जो सागर। महाकाव्य, वो काव्य जो महान है, महान है जो काव्य, ये महाकाव्य। परमेश्वर, परम है जो ईश्वर, ये ईश्वर की विशेषता है परमेश्वर। तो ये आपका कर्मधारय समास होता है, जब किसी चीज़ की विशेषता आपको बताई जाती है तो ये आपका कर्मधारय समास आता है। फिर है आपका द्विगु समास। द्विगु समास की एक खास पहचान है कि जिस समास में पहला पद संख्यावाचक विशेषण हो और समुदाय का बोध है, वो द्विगु समास होता है। जैसे कि नवरत्न, नौ रत्नों का समाहार, त्रिभुवन, तीन भवनों का समाहार, त्रिफला, तीन फलों का समाहार। मतलब यहाँ पर आप एक चीज़ ये देखिए कि इसमें नौ है, इसमें तीन है, इसमें भी तीन है, ये एक संख्या है। तो जो संख्यावाचक होते हैं वाक्य, वो द्विगु समास होते हैं, ठीक। फिर आता है आपका बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास तब बनता है जब कोई दो शब्द मिलकर एक नया अर्थ प्रकट कर देते हैं, है ना। तो जब दो शब्द मिलकर एक नया अर्थ प्रकट करते हैं तो वो बहुव्रीहि समास हो जाता है। जैसे कि पीताम्बर, पीला है जिसका अंबर अर्थात कृष्ण। लंबोदर, लंबा है जिसका उदर अर्थात गणेश। फिर है आपका चतुर्भुज, अर्थात चार हैं जिसकी भुजाएँ। अब एक चीज़ यहाँ पर देखने वाली है कि यहाँ पर भी चार हैं, ठीक, लेकिन ये आपका बहुव्रीहि समास में आएगा क्योंकि चार हैं जिसकी भुजाएँ अर्थात विष्णु है। यहाँ पर विष्णु जी की बात हो रही है, ना कि चार भुजाओं के किसी आकार की बात हो रही है। तो जब चार भुजाएँ अर्थात विष्णु, तो ये यहाँ पर हो जाएगा बहुव्रीहि समास, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है फ्रेंड्स। ये चंद्रशेखर, चंद्र है जिसके शिखर पर अर्थात शिव। जलज, जल से है जो उत्पन्न अर्थात कमल। तो जिस, जो शब्द मिल करके एक नया अर्थ प्रकट कर देते हैं वो बहुव्रीहि समास के अंतर्गत आते हैं। फिर है आपका द्वंद्व समास, जिसमें दोनों पद प्रधान हो, दोनों संज्ञा हो या विशेषण हो, वो पद द्वंद्व समास में आते हैं। जैसे कि लवकुश, लव और कुश, भला बुरा, भला और बुरा, राम लक्ष्मण, राम और लक्ष्मण, धर्मा अधर्म, मतलब धर्म और अधर्म, ये दोनों अपने अपने अर्थ प्रकट करते हैं, लेकिन फिर भी दोनों साथ हैं। अब जरूरी नहीं कि अब ये धर्म है और अधर्म है, दोनों एक दूसरे के विपरीत है, लेकिन साथ हैं। राम और लक्ष्मण भाई हैं, लेकिन दोनों अलग-अलग हैं, फिर भी साथ हैं। भला और बुरा एक दूसरे के विपरीत विपरीतार्थी हैं, लेकिन फिर भी साथ हैं। तो ये सब आपके ये द्वंद्व समास में आ जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो thank you, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं एक नए कॉन्सेप्ट के साथ हिंदी के लिए, ठीक। Thank you.